fufera bhai को इंग्लिश में क्या कहते हैं ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। फुफेरा भाई को आप इंग्लिश में वैसे तो कज़न कह सकते हैं, लेकिन कज़न जो है वो फुफेरी बहन भी हो सकती है। तो आप Cousin brother कहेंगे तो क्लियर हो जाएगा कि वो आप अपने फुफेरे या ममेरे या चचेरे भाई की बात कर रहे हैं। या फिर आप इस तरीके से भी कह सकते हैं माई फूफा जीज सन, यानी क्लियर करने के लिए, क्योंकि फूफा जी के लिए भी आप अंकल कह सकते हैं तो उससे भी इंग्लिश में क्लियर नहीं होता है। तो इंग्लिश में सबको कज़न कहा जाता है, चाहे आपका मामा का लड़का है, मामा की लड़की है, बुआ का लड़का, बुआ की लड़की है, चाचा का लड़का, चाचा की लड़की है। तो हम हिंदी वाला ही ज़्यादा इस्तेमाल कर लें थोड़ा सा, जैसे फुफेरा भाई को माई फूफा जीज सन लिख दें साइड में ब्रैकेट में या कॉमा लगाकर, तो उससे क्लियर हो जाता है कि आप किस कज़न की बात कर रहे हैं। तो Cousin brother आप कह सकते हैं फुफेरा भाई को। ममेरा भाई को आप Maternal cousin या Maternal cousin brother कह सकते हैं। भाई को ब्रदर कहा जाता है। सगे भाई बहन जो हैं वो Siblings कहलाते हैं या real brothers and sisters आप उन्हें कह सकते हैं। सौतेली बहन को step sister कहते हैं। सौतेली माँ को step mother कहा जाता है। सौतेला भाई step brother कहलाता है और सौतेले पिता को आप step father कह सकते हैं। अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें।